ये क्वेश्चन तो आपने पढ़ ही लिया होगा और इसलिए अब हम एज्यूम करते हैं कि उसका जो करंट expenditure है वो हंड्रेड रुपीज़ है और उसके बाद हमें दिया है कि उसका जो इनकम है वो बीस परसेंट ज़्यादा है, तो इसलिए उसका इनकम बना वन ट्वेंटी रुपीज़ और इनकम वन ट्वेंटी expenditure हंड्रेड, तो उसका करंट सेविंग हो गया ट्वेंटी रुपीज़। इसे हम एक जगह नोट कर लेते हैं। और फिर एक सेकंड केस दिया है, उसमें उसका इनकम भी चेंज हो जाता है और expenditure भी चेंज हो जाता है। जो इनकम है वो बढ़ जाता है बट ट्वेंटी परसेंट पहले वाले के मुकाबले, तो इसलिए वो बढ़ के क्या हुआ वन नाइन्टी टू रुपीज़। और पहले वाले के मुकाबले जो expenditure है वो सेवेंटी परसेंट बढ़ता है, तो बढ़ के वो कितना हुआ वन सेवेंटी। और इस वजह से उसकी जो नई सेविंग्स है वो हो गई one ninety two minus one seventy, twenty two rupees. और अब उसका परसेंटेज इंक्रीज़ बनेगा पहले वाली सेविंग जो बीस है, तो उसी वजह से आंसर टेन परसेंट। इस तरह ये क्वेश्चन करना है। Thank you.